देखिए हमारी ताकत तीन साल पहले जयराम दा को कौन जानता था? आज जान रहा है ना? आज कहाँ तक आप आ गए हैं? बेंगलोर, मुंबई, दिल्ली, पूरा झारखंड कौन नहीं जान रहा है? ये थोड़ा प्रोसेस लगेगा लेकिन उठेंगे ज़रूर। और आज हम लोग इतने लोग जो आए, कहाँ से आए, किस समाज के थे, किस जाति के थे? आपने पूछा क्या? नहीं पूछा ना? पार्टी का रजिस्ट्रेशन काम चल रहा है। पार्टी का जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तब आप देखिएगा हमारा बूथ लेवल भी होगा, पंचायत लेवल भी होगा, प्रखंड लेवल भी, जिला लेवल, सब कमेटी धीरे।
मैं यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। यहाँ ऑर्गेनाइज करने का जयराम दा का प्रोग्राम कि यहाँ के लोगों तो जो झारखंडी लोग हैं, वहाँ के आईटी के लोग हैं जहाँ रहते हैं, जो जयराम दा का विचार को नहीं जानते हैं या देखे नहीं हैं, इसके लिए उसके जन जन तक पहुँचाने के लिए मैंने जयराम दा का प्रोग्राम यहाँ ऑर्गेनाइज किया है।
किस काम के लिए रहते हो यहाँ बेंगलोर में, क्या करते हो?
मैं एज ए स्टोर मैनेजर काम कर रहा हूँ।
ओके।
ये जातिवाद नहीं है, बहुत कोई जो एजुकेटेड है वो समझ रहे हैं, ठीक है। आ, कुछ नेगेटिव ले रहे हैं, कुछ पॉजिटिव ले रहे हैं, तो ऐसा नहीं है, हमेशा पॉजिटिव सोचना है, आगे की ओर सोचना है।
गांव अब 90% लोग जितने युवा लोग हैं खाली रहते हैं गांव, वो बहुत दयनीय स्थिति है, जो बूढ़े बूढ़ी लोग वहाँ पे रहते हैं। तो इस चीज़ को हम लोगों ने सोचा, महसूस किया, सोचा आदमी का व्हाट्सअप ग्रुप में बनाया था। अभी व्हाट्सअप ग्रुप से एक आदमी से अभी 250 लोग हो गए और ये 250 को हम लोग 2500 करना है ये आने वाले दिन में, ताकि लोगों तक हमें जल्द।
अच्छा, यहाँ पे कितने मजदूर झारखंड से प्रवासी कितने रहते हैं लगभग?
आदमी अगर एक संवैधानिक पद में चला जाता है तो वो एक लॉजिकली नहीं बात कर सकते, पॉलिसी के हिसाब से चलना होता है, तो पॉलिसी भी मालूम होना चाहिए।
हम्म।
जैसे कि मैं अगर एक संवैधानिक पद में जाता हूँ तो आज मैं गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ या किसी भी ये मुद्दे पे मैं बहुत ज़्यादा बात कर सकता हूँ, लेकिन मैं एक संवैधानिक पद में जाने के बाद मुझे पॉलिसी और लॉजिकल भी देखना पड़ेगा।
टाइगर जयराम महतो को चुनाव अगर झारखंड में लड़ना है तो वो सभा बेंगलोर में क्यों कर रहे हैं? इन बेंगलोर जैसे शहर में भी, कर्नाटक जैसा राज्य में भी टाइगर जयराम महतो का चर्चा है और जयरा-, टाइगर जयराम महतो का सभा हो रहा है। आपने ट-, टाइगर जयराम महतो का सभा महाराष्ट्र जैसे राज्य में देखा होगा, मुंबई जैसे सिटी में देखा होगा, लेकिन बेंगलोर भी एक बड़ा सिटी है, देश का ये तीसरा बड़ा सिटी है और बेंगलोर जैसे शहर में टाइगर जयराम महतो का सभा संपन्न हुआ। सभा संपन्न करने के बाद में हमारे साथ में ये लोग हैं, ये लोग जो दिख रहे हैं ये सभी ऑर्गेनाइजर हैं और ऑर्गेनाइजर जो है ये लोग कहीं ना कहीं झारखंड से हैं, शोषित है, पीड़ित है, इसलिए झारखंड से बाहर में रह करके अपना जीवन यापन कर रहे हैं।
मैं नरेश कुमार महतो और नवाडी प्रखंड।
दादा नवाडी प्रखंड से हैं, आप यहाँ पे कितने दिनों से हैं?
मैं यहाँ 2020 में आया, 3 साल हो रहे हैं।
आप यहाँ पे क्या काम करते हो?
मैं यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ और मेरा 11 साल का एक्सपीरियंस है सॉफ्टवेयर में।
अच्छा। The main reason is that आप लोग यहाँ पे जो अभी प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करवाए, अभी जो प्रोग्राम खत्म हुआ है, उसका मेन रीजन क्या है, इसका मोटो क्या है, आप इसको कहाँ तक लेके जाना चाहते हैं?
देखिए, मैं जे बी के एस एस से 2 साल से लास्ट में जुड़ा हुआ हूँ और इस मेरा मोटिव है यहाँ ऑर्गेनाइज करने का जयराम दा का प्रोग्राम कि यहाँ के लोगों तो जो झारखंडी लोग हैं, वहाँ के आईटी के लोग हैं जहाँ रहते हैं, जो जयराम दा का विचार को नहीं जानते हैं या देखे नहीं हैं, इसके लिए उसके जन जन तक पहुँचाने के लिए मैंने जयराम दा का प्रोग्राम यहाँ ऑर्गेनाइज किया है। और यहाँ प्रवासी मजदूर बहुत रहते हैं जो सालों साल घर नहीं जा पाते हैं, बट जयराम दा को बहुत फॉलो करते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ ऑर्गेनाइज करने का एक डिसीजन लिया था।
प्रवासी मजदूर कहीं ना कहीं शोषित है, पीड़ित है, इसीलिए हमको लगता है कि ये लोग कंट्रीब्यूट वगैरह कर करके टाइगर जयराम महतो का सभा करवा रहे हैं तो क्या लगता है कि इससे कुछ भला होने वाला है झारखंड के जो भी वर्ग बाहर जाके दूसरे राज्य में जाके काम करते हैं?
हाँ डेफिनेटली पहले क्या होता था कि पहले लोग पैसा लेके वोट देते थे, अभी बहुत सारा चेंजेज आ गया है कि लोग पैसा दे के वोट देने खोज रहे हैं। तो इसमें आप लोग को विचार समझ में ही आ रहा है कि लोग कितना जागरूक हो रहे हैं और बहुत लोग शोषित हैं, मजदूर लोग और जो जितने भी हैं। आप कहीं भी गाँव में जाइएगा, गाँव अब 90 परसेंट लोग जितने युवा लोग हैं खाली रहता है गाँव, वो बहुत दयनीय स्थिति है, जो बूढ़े बूढ़े लोग वहाँ पर रहते हैं। तो इस चीज़ को हम लोगों ने सोचा, महसूस किया, शोषित हैं हम लोग, तो इसलिए मैंने चाह रहा है कि 2024 में एक ऐसा नेतृत्व सरकार हम लोग लाएंगे, ऐसे लोग को हम लोग सीएम का में खड़ा करेंगे जो झारखंड के सो गरीब के लोगों के और दुख और सुख को समझ पाए, उस तरह के हम लोग को जो सोच है।
झारखंड में हेमंत सोरेन की सरकार रही है, रघुवर दास की डबल इंजन की सरकार रही है, वे लोग कहते हैं कि हमने विकास का गंगा बहा दिया और बहुत ही ज़्यादा हर फील्ड में काम किया, रोजगार के क्षेत्र में हो, खेल के क्षेत्र में हो, बाकी सारी चीज़ों में हम लोगों ने काम किया, तो फिर आप लोग को शिकायत कहाँ से आ रहा है ये सब?
देखिए आज हमारे राज्य अलग हुए तेईस साल हो गए हैं, मगर तेईस सालों में अभी तक मेरा राज्य अलग हुआ है, हक और अधिकार नहीं मिला है। उस हक और अधिकार के लिए हम लोगों ने ये jbkss को सोच बढ़ाया है और जयराम दा को नेतृत्व किया है आगे में, क्योंकि देख रहे हैं जितने भी पार्टी आए हैं, बीजेपी हो गया, जेएमएम हो गया, आजसू हो गया, सभी ने अपने लिए सोचे हैं, कभी गरीब जनता के लिए कभी नहीं सोचे हैं उन लोगों ने। तो आज हमें हमें एक ऐसे jbkss टीम है जहाँ पे लोग इंजीनियर, डॉक्टर, साइंटिस्ट, प्रोफेसर सभी लोग पढ़े लिखे जुड़ रहे हैं, जिससे हमारा एक सोच अलग निकलेगा और उस सोच को हमें 2024 में दिखाना, एक नया झारखंड, बदला हुआ झारखंड हमें देखना है।
क्या jbkss में इंटेलेक्चुअल लोगों की टीम है जो 1932 खातू खतियान लागू कराने या और और भी जितने विस्थापन संबंधी मुद्दा है उसका ब्लू प्रिंट वगैरह तैयार कर रहे हैं कि ऐसा ही हवा हवाई मैनिफेस्टो, चुनाव आया मैनिफेस्टो जारी कर दिया, उसके बाद चार साल चुप हो गए, फिर हेमंत सोरेन जैसा एक साल जब बचा तो नौकरी देने के लिए शुरू कर दिए।
नहीं देखिए, हम लोग आप लोग देखें जयराम दा बहुत गरीब परिवार से हैं, वो दुख को जानते हैं, गरीब को जानते हैं। ये कोई किसी का पैदाइशी मतलब मंत्री का बेटा या कुछ नहीं है तो ये अपना अयासी या कुछ करेंगे, तो ये गरीब जनता को दुख को जानते हैं और ज़रूर गरीब लोगों को दुख को समझेंगे और झारखंड राज्य का एक नया झारखंड हम लोग देंगे 2024 में।
इस प्रोग्राम से क्या रिस्पांस मिला यहाँ के सभी लोग जो यूनाइट हो पाए हैं, जो भी झारखंड के प्रवासी हैं?
देखिए, मैंने ये ग्रुप आ, मेरे प्रदीप दा एक दीनदयाल दा हैं जो मेरा ये ग्रुप को ऑर्गेनाइज करने के लिए बहुत मोटिवेट किया, मगर मैं एक अकेला आदमी हूँ जो एक आदमी का व्हाट्सअप ग्रुप में बनाया था। अभी व्हाट्सअप ग्रुप से एक आदमी से अभी ढाई सौ लोग हो गए और ये ढाई सौ को हम लोग ढाई हज़ार करना है ये आने वाले दिन में, ताकि लोगों तक हमें
अच्छा, यहाँ पे कितने मजदूर झारखंड से प्रवासी कितने रहते हैं लगभग आपके?
यहाँ पे लगभग में देखिए इंजीनियर लोग बहुत लोग हैं यहाँ पे, बट प्रवासी लोग भी बहुत दो तीन हज़ार से कम नहीं होंगे। मगर एक चीज़ मैं बोलना चाहती हूँ, जो पढ़े लिखे लोग हैं, देखिए देश आज पॉलिटिक्स चला रहा है, अगर आप पॉलिटिक्स में अगर आगे नहीं आइएगा तो देश आपका कभी विकास नहीं हो सकता है।
ठीक है, तो यही आ, मेरा मोटिव है। और जितने पढ़े हुआ लोग हैं आगे आइए, क्योंकि आप हमारा जीवन तो किसी तरह से व्यतीत हो गया, हम इधर से उधर भटक गया, मगर हमारा बच्चे बाल बच्चे को उसको भविष्य को देखना है और एक नए झारखंड को देना है जहाँ पे 40 परसेंट भारत का खनिज संपदा जो है, जहाँ एक एक किलोमीटर में आपको खनिज मिलेगा, प्लांट लीजिए, कोयला खान लीजिए, थर्मल पावर लीजिए, ये सबको मिल रहा है। मगर आज देखिए झारखंड में क्या है कि झारखंड के लोग कोयला निकालते हैं, खदान को खुला खंडहर बना के छोड़ दिया, वहाँ पानी जम जमते, कभी किसी कोई मैनेजर या जीएम किसी ने नहीं सोचा ना मैं सेंट्रल मिनिस्टर कि वहाँ के मजदूरों को कोयला हम निकाल रहे हैं तो वहाँ को हमको कुछ देना चाहिए। तो सब झारखंड में लूटपाट कर रहे हैं, तेईस सालों से सब इन्हें लूटा, पहले तो जो बहुत सारे लोगों ने लूटा, फिर अलग राज्य होने के बावजूद भी लूट रहे हैं। तो गठबंधन सरकार ये होते सिर्फ अपना गठबंधन पॉकेट भरने के लिए गठबंधन करते हैं, तो ऐसी सरकार हमें नहीं चाहिए। युवा आगे आए और अब हमें जागना होगा, जागने की ज़रूरत हो गया है।
ज़्यादा सबसे बड़ा टफ क्वेश्चन आप लोग के आगे में है कि फंडिंग का, आप लोग फंडिंग कहाँ से करेंगे? बाकी जितने भी पार्टी हैं सभी के पास में करोड़ों का केवल उसका बिल्डिंग है, ऑफिस है, वो अरबों रुपया करोड़ों रुपया फेंक दे सकते हैं अपना प्रचार के लिए, प्रसार के लिए। आप लोग के पास तो बैनर छपाने का भी पैसा नहीं है जिस स्थिति में आप लोग हैं।
देखिए, आप एक चीज़ मैं बता देता हूँ, किसी भी किसी भी युवा या किसी भी व्यक्ति के पास अगर आप अगर उसको अगर दिमागी आप उसको जीत लीजिएगा तो अगर करोड़ों रुपया दीजिएगा वो कभी आपकी बात नहीं मानेंगे। तो हम लोग को का यही मोटिव है कि हम लोग जन जन तक पहुंचेंगे, हम बताएंगे उनको कि क्या है ब्रेन में, उनको मोटिवेट करेंगे हर समय कि हमें नया झारखंड चाहिए, पैसा नहीं चाहिए, पाँच सौ रुपया में पाँच सौ से खरीदा जा रहा है, उस तरह से हम लोग को नहीं करना, हमें नया सरकार बनाना है, एक स्वच्छ झारखंड बनाना और हमारे बाल बच्चों को स्वस्थ रखना है।
लगातार आप लोग पे उंगली उठ रहा है फंडिंग का, और सबसे बड़ा है कि कुर्मी का टेक, जहाँ कुर्मी लोग रहता है वहीं प्रोग्राम होता है, कैसे इस मिथक को तोड़ेंगे?
ये किसने बोला आपको कि जहाँ कुर्मी रहता है वहीं प्रोग्राम होता है? राजधनवार में एक भी कुर्मी समाज के लोग वहाँ प्रोग्राम कैसे हुआ था? ये मैं आपसे पूछ रहा हूँ। ये गलत आरोप, निराधार आरोप है। हर जगह अभी टाइगर जयराम महतो जहाँ जहाँ जा रहे हैं अपने विचार को लेकर के, अब देखिए लोग जुड़ रहे हैं। और आज हम लोग इतने लोग जो आए, कहाँ से आए, किस समाज के थे, किस जाति के थे, आपने पूछा क्या? नहीं पूछा ना, तो आपको पता चलेगा। अभी नरेश दा, प्रदीप दा जो उन्होंने बोला है, जो भी इन्होंने कहा, और इनकी बातों से आपको क्या पता चलता है? सर्व समाज अभी लेकर के टाइगर जयराम दा चल रहे हैं, सर्व समाज, इसमें कोई भी समाज अछूता नहीं रहा है।
अच्छा, इसका विस्तार करने को लेकर के आप लोग क्या करेंगे? क्योंकि गांव समाज में देखा जाता है कि उसका बूथ लेवल में कमेटी रहता है, बूथ लेवल में उसका कैडर रहता है, पंचायत लेवल में रहता है, हर एक लेवल पे रहता है, जिला अध्यक्ष रहता है। आप लोग का तो कोई अध्यक्ष नहीं है, ना बूथ है, ना कोई एजेंसी है, ना कुछ नहीं है, ना आपका सोशल मीडिया सेल है, ना कुछ है जो अल बल लिख देता है, चाहे जो भी है। आप लोग मतलब उतने मजबूत नहीं है, आप लोग नए नए छोकरा वाला पार्टी है, खिलाड़ी है।
हाँ, ये बात आपका सही है कि अभी आपका गांव ग्राम में इतना नहीं रीच पहुंचा है, तो मैं इस पर कहना चाहता हूं कि अभी जो है पार्टी का रजिस्ट्रेशन काम चल रहा है। पार्टी का जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तब आप देखिएगा हमारा बूथ लेवल भी होगा, पंचायत लेवल भी होगा, प्रखंड लेवल भी, जिला लेवल, सब कमेटी धीरे धीरे आप समय कम है, लेकिन देखिए हमारी ताकत तीन साल पहले जयराम दा को कौन जानता था, आज जान रहा है ना।
समय कम है, समय कम है,
आज कहाँ तक आप आ गए हैं, बेंगलोर, मुंबई, दिल्ली, पूरा झारखंड कौन नहीं जान रहा है। ये थोड़ा प्रोसेस लगेगा, लेकिन उठेंगे ज़रूर।
jairam_mahato को लेकर के आप लोग कितने पॉजिटिव हैं, क्या कितना आगे तक ले जाना चाहते हैं?
देखिए, jairam_mahato एक विचार है और जो भी व्यक्ति अगर उनके विचार को सुनते हैं, समझते हैं, तो उनका फैन हो जाते हैं। तो विचार जो है हम लोग आगे तक ले जाएंगे और अपने जो झारखंड है उसको संपन्न करेंगे।
तमाम राज्य जाने का क्या जरूरत पड़ा है? आप लोग ठीक है, लेबर यहाँ पे जितने भी मजदूर, आज तक किसी नेता ने तो इतना बड़ा प्रयास नहीं किया कि बाहर के जो मजदूर हैं उनको लाया जाए। आप लोग ऐसा ट्राई क्यों कर रहे हैं?
देखिए, शोषित हम बोले ना, पहले भी हम न्यूज़ चैलेंज में इंटरव्यू दे चुके हैं कि शोषित हैं, टाइगर दा भी शोषित है, इसीलिए अपने आवाज़ को उठा रहे हैं और सबको लेके चल रहे हैं।
अगर इतने ही आप लोग मतलब मुखर हैं, पार्टी के लेकर के श्रद्धा है, प्यार है, मोहब्बत है, तो आप लोग गांव में जाके लोगों को जगाते हैं, वहाँ के लोगों को मतलब जागरूक करते हैं। आप लोग यहाँ में दूर में प्रोग्राम कर रहे हैं, वोट वहाँ देना है, तो ऐसे में हो पाएगा, कॉम्बिनेशन बन पाएगा?
देखिए, आजकल मल्टीमीडिया का ज़माना है और ये मत बोलिए कि हम यहाँ पे हैं तो वहाँ पे कुछ नहीं कर रहे हैं, सारा ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, हम लोग ही कर रहे हैं। एक मल्टीमीडिया प्लेटफॉर्म लेके हम लोग काम कर रहे हैं और हम लोग सारे शिक्षित लोग हैं, तो अंदर अंदर से हम लोग काम कर रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए कि गांव में एक टीम है, एक गांव में मान लीजिए टीम एक बना, तो उस गांव टीम को हम लोग लीड कर रहे हैं, उसको सलाह दे रहे हैं, एज ए सलाहकार और एज ए फिनेंशियल दोनों सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं।
आज के प्रोग्राम का कंक्लूजन क्या निकला, निष्कर्ष क्या निकला?
अ, निष्कर्ष यही निकला कि हम लोग तो जगाने के लिए ये प्रोग्राम किए थे, यहाँ पे सभा किए थे, तो अच्छा खासा रिस्पांस मिला सबको, सब जाग गए हैं और सभी एक ही स्वर में बोलते हैं। हम दस बारह पंद्रह आदमी से यही पूछे हैं कि भाई किस मकसद से यहाँ पे आए हो और क्या आगे का प्लान है। बोले कोई ना दादा, कुछ ना करना हो, हमरा जब चुनाव हतो तो हम छः महीना पहले हम वहाँ पे चल जबो और हम ही पैसा अपन पैसा खर्चा करके प्रचार प्रसार करबो और अपन जे टाइगर दादा के जे मोटो है, जे प्लान है, ओकरा सक्सेस करबो और अपन झारखंड के समृद्ध करे कोशिश करबो।
मान लें सक्सेस करे के चक्कर में कहीं मिस कर गए हैं तो
ना, ये तो हो ही नहीं सको है, कि हम पहले ही बता चुकल कि हमनी सब सभ्य आदमी लगिए, पढ़ल लिखल आदमी, इसीलिए हम बार बार अपील कर रहे कि यहाँ पे जितना भी हथिन सब पढ़ल लिखल हथिन, वेल एजुकेटेड हथिन, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, है ना, कोई एम्प्लॉय है, रेलवे एम्प्लॉय।
मैंने इंटेलेक्चुअल लोग का टीम मिल गया है।
हाँ एकदम।
अच्छा रविंदर जी, आप झारखंड में भी सभा देखते हैं, यहाँ भी सभा देखें, झारखंड का सभा और बेंगलोर का सभा में क्या अंतर दिखा?
देखिए, झारखंड में सभा तो होता है जिसमें नहीं भी तो कम से कम बीस से तीस हज़ार, चालीस पचास हज़ार का संख्या भीड़ रहता है। और देखिए, ये जो आपका बेंगलोर है, बेंगलोर जो इलेक्ट्रॉनिक सिटी के नाम से जाना जाता है और IT hub भी इसको बोलते हैं, फिर भी यहाँ के जो लोग हैं झारखंड के जो लोग हैं वो आए हुए हैं यहाँ पे कमाने के लिए। आपके मीडिया चैनल के माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ कि आखिर ऐसा झारखंड में क्या नहीं है कि वहाँ के लोग यहाँ पे आए हुए हैं।
तो क्या लगता है इन जो लोग हैं जयराम जी जो आश्वासन दे के गए हैं वो आश्वासन पूरा हो पाएगा?
आश्वासन पूरा हो पाएगा क्योंकि जो भी यहाँ पे आए हुए हैं कहीं ना कहीं सभी प्रवासी मजदूर है, चाहे वो इंजीनियर की बात करते हैं या कोई टीचर की बात करते हैं या प्रोफेसर की बात करते हैं या वो एक प्रवासी मजदूर की बात करते हैं, सभी ना सभी प्रवासी हैं। तो ये प्रवासी को दूर तभी होगा जब हमारा डोमिसाइल नीति बनेगा। आप देख सकते हैं कि झारखंड तेईस साल हो हो चुका है, तेईस साल में एक डोमिसाइल नीति नहीं बना हुआ है। अगर मेरा डोमिसाइल नीति एक ठीक ढंग से बन जाता तो कहीं ना कहीं हमको सेवेंटी फाइव परसेंट ये सेवेंटी फाइव परसेंट और ट्वेंटी फाइव में भी अगर बटा रहता मेरा तो प्राइवेट कंपनी में भी पचहत्तर परसेंट वहाँ के लोगों को हक और अधिकार मिलता। तो डोमिसाइल नीति नहीं बनने के कारण आज हमारे जो राज्य है झारखंड से लोग यहाँ पे प्रवासी बन चुके हैं।
प्रोग्राम बेंगलोर में होता है, धुआं झारखंड में उड़ता है, क्या कहेंगे?
पूरा उड़ेगा, केवल ये बेंगलोर बेंगलोर ही नहीं, मुंबई में भी उड़ चुका है, दिल्ली में भी उड़ चुका है। और आने वाला दिन आने वाला दिन में जब भारत के जितने भी राज्य हैं ना, सभी में धुआं उड़ेगा, वो भी टाइगर जयराम दा का।
2024 में जयराम महतो क्या बनेंगे?
निश्चित तौर पर सीएम के रूप में देखना चाह रहे हैं पूरे झारखंड की जनता, तो सीएम बनेंगे ही।
अगर कहीं फेलियरिटी आए तो?
फेलियरिटी, अब देखिए ये तो भविष्यवाणी की बात है, लेकिन जिस उम्मीद से हम लोग काम कर रहे हैं और जिस तरह से हम लोग को जनता का सपोर्ट मिल रहा है और जहाँ पे प्रवासी मजदूर जो बाहर गए हुए हैं उन सभी का भी कहीं ना कहीं सपोर्ट मिल रहा है, तो निश्चित तौर पर वो सीएम बनेंगे।
एक लाइन में बताइए, प्रवासी मजदूर लोग के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
प्रवासी मजदूर के लिए हम एक ही संदेश देना चाहेंगे कि आपको अपना हक और अधिकार के लिए आपको कहीं ना कहीं जो बेंगलोर सिटी, कभी बेंगलोर जाते हैं, कभी दिल्ली जाते हैं और कभी मुंबई जाते हैं, कहीं भी जाते हैं जॉब करने के लिए, तो आपको अपना हक और अधिकार अपना राज्य में ही मिलेगा और इसको कोई लेके नहीं देगा, आपको छीन के लेना पड़ेगा।
समय देने के लिए धन्यवाद।
ओके, धन्यवाद।
आ जाइए दादा। जातिवाद जातिवाद जातिवाद। झारखंड में जब भी जयराम महतो का सभा होता है तो उनके हेटर्स यूँ कहें तो उनके बहुत ही ज़्यादा शुभचिंतक लोग कहते हैं कि ये किसी एक खास जाति का आंदोलन है। मैं बेंगलोर आया सभा करने के लिए तो अचानक मुझे एक आदमी मिल गया, वो नाम बोला कि मेरा नाम टुडू है। पहले का नाम मुझे याद नहीं रहा, लेकिन बाद वाला नाम याद रह गया टुडू। इसलिए स्पेशली हम इनको रोक के रखे हैं और इनसे पूछ रहे हैं कि आप एक संथाल समाज से आते हैं, आप एक एसटी समाज से आते हैं, ओबीसी भी नहीं है, लेकिन लगातार झारखंड में लोगों का आरोप लगता आ रहा है कि ये कहीं ना कहीं कुर्मी का आंदोलन है, कहीं ना कहीं पीला गमछा वाला लोग का आंदोलन है। तो क्या बात है दादा, आपका नाम क्या है? पहले अपना इंट्रो दीजिए।
आ, मैं मेरा नाम शिव कुमार टुडू है और मैं आ, मैं झारखंड धनबाद से हूँ और यहाँ पर मैं
अच्छा, आप कहाँ से हो? ओके, आप यहाँ पे किस काम के लिए रहते हो? यहाँ बेंगलोर में क्या करते हो?
मैं एज ए स्टोर मैनेजर काम कर रहा हूँ इलेक्ट्रिक सिटी में।
ओके, आप बताइए, झारखंड में जहाँ भी जयराम महतो का सभा होता है तो वहाँ पे आरोप लगता है कि ये कुर्मी का आंदोलन है, लेकिन वैसा वास्तव में है नहीं, लेकिन आरोप लगता है। तो आप बेंगलोर में यहाँ पे जयराम महतो का सभा देखने के लिए आए, आपको कहाँ ये, ये सब ब्रेन वॉश नहीं किया गया या बाकी लोगों के द्वारा नहीं बोला गया अरे तुम वहाँ मत जाना, ये तो कुर्मी का है प्रोग्राम, इस टाइप से?
ऐसा नहीं है, एजुकेशन मस्ट इम्पोर्टेंट है।
हम्म,
उनके जो अभी जो भी विचारधारा है बहुत अच्छे हैं और बहुत लोगों को एजुकेशन का प्रॉब्लम है।
हम्म,
और जो अभी जो अभी जयराम जी बात कर रहे हैं, जो पॉलिसी के बात कर रहे हैं, कंपनी को लॉजिकली बात करके बहुत सारे लोगों को मुद्दा में मतलब उन लोग को पैसा दिलवाया, मुआवजा दिलाया, जैसे एमपीएल का बात करें।
हम्म। हाँ, एमपीएल में छः दिन का आंदोलन चला था।
हाँ, तो ऐसा ही थोड़ा तेज़ तरार नेता भी होना चाहिए, उसका जो वो बात करने का, क्योंकि वहाँ एमपीएल में छः दिन हो गया था लेकिन नहीं मिल पाया था, बाद में वो जाके फिर तब जाके हुआ। तो एजुकेशन मुझे लगता है एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, सभी को लिए, सभी के लिए ज़रूरी है। एजुकेशन मिलेगा तो आदमी शिक्षित होंगे तो अच्छे कार्य के लिए आगे जाएंगे।
टुडू जी, आप उनको क्या संदेश देना चाहेंगे जो बार बार ये बात को उठाते हैं कि ये कुर्मी का आंदोलन है, टुडू या मुंडा या किसी अन्य जाति का आंदोलन नहीं है?
नहीं, ऐसा बात नहीं है, ये जातिवाद नहीं है। बहुत कोई जो एजुकेटेड है वो समझ रहे हैं, ठीक है, कुछ नेगेटिव ले रहे हैं, कुछ पॉजिटिव ले रहे हैं, तो ऐसा नहीं है, हमेशा पॉजिटिव सोचना है, आगे की ओर सोचना है।
आप यहाँ पे ऑर्गेनाइजर थे, ऑर्गेनाइजर के रूप में काम किए हैं। जयराम महतो के विचारधारा से आप कितने प्रभावित हैं, क्या क्या क्वालिटियाँ उनमें खास लगती है और आगे कहाँ तक इनको लेके जाएंगे?
एक्चुअली मैं उसका एक ये देखा था, यूट्यूब में ही देखा था, धनबाद में कुछ दस ग्यारह आदमी लेके भाषा को लेके ये किया था, स्टार्ट किया था, और उसके बाद डे बाय डे यूट्यूब में आते रहा।
हम्म,
तो उसका जो बात करने का उस का, क्योंकि हाँ मतलब देखिए सरकार का आप कुछ मुद्दे में बात करेंगे तो मुद्दे का पॉलिसी भी मालूम होना चाहिए।
लिहाजा। हम्म,
आप किसी भी मुद्दे के लिए सरकार से बात करें तो उसका पॉलिसी भी मालूम होना चाहिए।
हम्म,
तो वो जो है सरकार को पॉलिसी के बात में भी समझा रहा था और एक लॉजिकली भी उसको बता रहा है, आप ये नहीं कर सकते तो ये कर सकते हैं।
अच्छा।
हाँ।
अच्छा टुडू जी, आप ये बताइए कि अगर आप तो यहाँ पे बेंगलोर में हैं, बेंगलोर में सभा करा रहे हैं, ऑर्गेनाइज करा रहे हैं, अगर आपके अगर वो लोकसभा से खड़ा हो, होंगे, मान लीजिए धनबाद से, वो बोलते हैं कि धनबाद से भी, तो अगर वहाँ होते हैं खड़ा तो आप अपने स्तर से वहाँ पे कंट्रीब्यूशन देंगे, अपने समाज के अपने समाज के लोगों को जागरूक करेंगे कि जयराम महतो को वोट दिया जाए?
अभी क्या है ना, अभी हमारा जो लोकसभा क्षेत्र है अभी उसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है।
अच्छा।
अभी आप जानते हैं धनबाद से जो पीएन सिंह थे उसका तो पॉलिटिक्स में, हाँ पॉलिटिक्स भी ख़त्म है, आदमी भी ख़त्म है,
रिटायरमेंट का है।
और
हम्म
तो हम
उम्मीदवार भी भारी है शायद।
हम्म।
हाँ, लेकिन उसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है।
मैं पूछ रहा था जयराम महतो के लिए क्या क्या आप कैंपेनिंग करेंगे या फिर अपने लोगों को, अपने समाज के लोगों को जागरूक करेंगे कि उनको वोट करें?
ज़रूर, एक्चुअली अभी तो मैं बाहर में हूँ, लेकिन अभी यहाँ इसमें जुड़ने के बाद लग रहा है कि मतलब एक एजुकेशन बहुत ज़रूरी है।
हम्म
मुझे जिस हिसाब से जयराम दा बात करते हैं ना, ये चीज़ होना चाहिए उनके अंदर में, और आगे सदन तक जाने के बाद भी ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है।
हम्म। हेमंत सोरेन की लड़का सरकार जो है लगातार बत्तीस खतियान की बात करती है और वो काम नहीं करती, इसलिए जयराम महतो का उदय हुआ है, वरना उसका उदय नहीं होता। वो रोज़गार भी नहीं दे पाते हैं, नियोजन नीति भी स्पष्ट नहीं कर पाते हैं, स्थानीय नीति भी स्पष्ट नहीं कर पाते हैं। तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो अपना मैनिफेस्टो में लगा के रखते हैं, उनको वादे से मुकर जाती है, पूरा नहीं कर पाते हैं। क्या लगता है सरकार सही रूप रूपरेखा में काम कर रही है?
एक्चुअली इसमें क्या है ना, एक पॉलिसी भी है, जैसे कि कोई भी आदमी अगर एक संवैधानिक पद में चला जाता है तो वो एक लॉजिकली नहीं बात कर सकते, पॉलिसी के हिसाब से चलना होता है, तो पॉलिसी भी मालूम होना चाहिए।
हम्म, हम्म।
जैसे कि मैं अगर एक संवैधानिक पद में जाता हूँ तो आज मैं गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ या किसी भी ये मुद्दे पे मैं बहुत ज़्यादा बात कर सकता हूँ, लेकिन मैं एक संवैधानिक पद में जाने के बाद मुझे पॉलिसी और लॉजिकल भी देखना पड़ेगा।
अच्छा, मैं पूछ रहा था कि रोज़गार को, छात्रों को रोज़गार से नहीं जोड़ा जा रहा है, युवा को रोज़गार से नहीं जोड़ा जा रहा है, जोड़ा जाना चाहिए कि नहीं जोड़ा जाना चाहिए छात्रों को?
हाँ, जोड़ा जाना चाहिए। आज जो कंपनी में मैं इधर काम करता हूँ वो कंपनी झारखंड में भी है, तो मुझे वहाँ भी काम मिल सकता था, लेकिन एक्चुअली वहाँ बेरोज़गारी का प्रॉब्लम है।
हम्म, हम्म। हम्म। फैक्टर किसको मानेंगे, फेलियरिटी किसका है?
इसमें लोकल गवर्नमेंट का ही है। लेकिन मैं एक चीज़ चाहूँगा कि हमारा झारखंड में क्षेत्रीय पार्टी ही होना चाहिए। देखिए आप कर्नाटका में देख सकते हैं, अभी बीजेपी सॉरी कांग्रेस आ गया है, तो उसमें क्या होता है, कोई भी केंद्रीय पार्टी राज्य का विकास के लिए नहीं सोचेगा, और एक क्षेत्रीय पार्टी है जो अपने लिए सोचता है, केवल झारखंड के लिए सोचेगा, झारखंड की पार्टी झारखंड के लिए सोचेगा, लेकिन आप सेंट्रल केंद्र में जाएंगे तो वो को एक राज्य के लिए नहीं सोचेगा।
हम्म। तमाम युवा जो आपके एज के हैं, एज ग्रुप के हैं, जो जयराम महतो जैसे लोगों का सपोर्ट में कर घूमते हैं और बहुत सारे लोग अभी जुड़ नहीं पाए हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे?
मैं उन लोग के लिए एक ही कहूँगा कि एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
आज जयराम जिस जगह से आए हैं, जो हम लोग का दादा है, वो बहुत ही आप कितना यूट्यूबर लोग दिखाया है कि बहुत ही गरीब फैमिली से, क्यों उसका उसका क्या था, एक एजुकेशन पावर, एजुकेशन पावर था, उन्होंने अच्छा से स्टडी किया।
हम्म।
आ, पहले तो कम हमारा जो गवर्नमेंट का पॉलिसी है, ठीक है, और क्या फेलियर हो रहा है, वो चाहे तो अच्छे ज़िंदगी जी सकते हैं कहीं नौकरी लेके, बट उनको हमारे प्रति ये है, इसलिए।
समय देने के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।